पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में स्थित वह बिंदु जहां पर छह महीने का दिन होता है तो वहीं साल में छह महीने तक रात होती है। सर्दियों में यहां का तापमान माइनस तेरह डिग्री सेल्सियस से माइनस पचास डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जबकि गर्मियों में यहां का तापमान जीरो डिग्री के आसपास बना रहता है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं धरती के सुदूर उत्तर में स्थित उत्तरी ध्रुव की। तो आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कैसा है उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव पर किस देश का कब्जा है, क्या उत्तरी ध्रुव पर लोग रहते हैं और उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला सबसे पहला इंसान कौन था। इन सब बातों को पूरे डिटेल से जानेंगे। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों उत्तरी ध्रुव की सबसे खास बात यह है कि यहाँ छह महीने तक दिन रहता है तो वर्ष के छह महीने तक रात रहती है। ऐसा उत्तरी ध्रुव के पृथ्वी के घूर्णन अक्ष के करीब होने की वजह से होता है। इसके अलावा भी दोस्तों आर्कटिक सर्कल में पड़ने वाले कई दूसरे देश के साथ भी यह घटना होती है, जैसे कि अलास्का और नॉर्वे जैसे देशों में भी यह घटना देखने को मिलता है। उत्तरी ध्रुव पर गर्मियों के दौरान सूर्य हमेशा क्षितिज के ऊपर रहता है और सर्दियों के मौसम में यह हमेशा क्षितिज के नीचे रहता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उत्तरी ध्रुव पर सूर्य उदय बीस मार्च के आसपास होता है और तीन महीने बाद सूर्य आकाश में अपने उच्चतम स्थान पर पहुंच जाता है। इसके बाद वह धीरे धीरे डूबने लगता है और तेईस सितंबर के लगभग क्षितिज के नीचे अस्त हो जाता है। दोस्तों ये तो आप जानते ही होंगे कि पृथ्वी के सभी स्थानों पर समय का मापन आकाश में सूर्य की स्थिति के अनुसार दर्शाया जाता है, लेकिन उत्तरी ध्रुव पर यह व्यवस्था पूरी तरह गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि उत्तरी ध्रुव पर सूर्य वर्ष में केवल एक बार ही उदय और एक बार ही अस्त होता है, इसीलिए वहां का समय का निर्धारण संभव नहीं है। उत्तरी ध्रुव पर जाने वाले यात्री किसी भी टाइम जोन का उपयोग कर लेते हैं, जो भी उनकी सुविधा के अनुसार अच्छा होता है। दोस्तों पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचने का दावा दो लोगों ने किया था। उनमें से पहले व्यक्ति का नाम था फ्रेडरिक कुक। फ्रेडरिक कुक ने दावा किया कि वे इक्कीस अप्रैल सन उन्नीस सौ आठ को अपने दो साथियों के साथ उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंच गए थे। इसके बाद उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचने का दूसरा दावा रॉबर्ट एडविन पियरी ने किया था।
उन्होंने कहा कि वो छह अप्रैल उन्नीस सौ नौ को अपने चार साथियों के साथ उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचे थे। इन दोनों ही दावों पर काफी विवाद हुआ, लेकिन आज तक यही माना जाता है कि रॉबर्ट पियरी ही उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचने वाला व्यक्ति था। अगर दोस्तों उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचने वाली महिला की बात करें तो उस महिला का नाम एना बैक्रॉफ्ट थी, जो सबसे पहले उत्तरी ध्रुव पर पहुंची थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव की तुलना में थोड़ा गर्म है। उत्तरी ध्रुव पर जमी हुई बर्फ दो से चार मीटर मोटी होती है। दोस्तों उत्तरी ध्रुव के नीचे जमीन नहीं बल्कि ठंडा आर्कटिक महासागर है। यहाँ पोलर बियर और सील दो ही मुख्य रूप से पाए जाने वाले प्राणी हैं। इसके अलावा पक्षियों की कई प्रजातियां उत्तरी ध्रुव में देखी गई है। दोस्तों उत्तरी ध्रुव के ठीक नीचे के पानी में बहुत ही कम मछलियां मिलती है, क्योंकि पूरे साल यह पानी अत्यधिक ठंडा रहता है। अगर दोस्तों हम लोग बात करें कि उत्तरी ध्रुव पर किस देश का कब्जा है तो मैं आपको बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय नियमों के मुताबिक उत्तरी ध्रुव पर किसी भी देश का कब्जा नहीं है। दोस्तों उत्तरी ध्रुव पर तापमान बहुत कम है और वहां पर जमीन भी नहीं है। मोटी बर्फ के परत के नीचे केवल महासागर है, इसीलिए वहां पर मानव बस्तियां नहीं है। परंतु आर्कटिक सर्कल में कुछ जनजातियां रहती है, जिनमें से एस्किमो और इनुइट नामक दो प्रमुख जनजाति है। ये जनजातियां सैकड़ों सालों से आर्कटिक क्षेत्र में रह रही है। यह मुख्यतः ग्रीनलैंड, कनाडा और अलास्का के क्षेत्र में पाई जाती है। दोस्तों उत्तरी ध्रुव यानी कि North pole के आकाश में अनोखा रंग बिरंगे प्रकाश दिखाई देता है। इसे नॉर्दर्न लाइट या उत्तरी प्रकाश कहते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अब हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।